तो कि अगर आप नई यूजर हैं तो कैसे एंगलर 9 को अपने सिस्टमें पे इस्टॉल करें उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा विंडो प्लस और प्रेस करना है और यहां टाइप करना है मैं CMD कमांड प्रॉम्ट उपन हो जाएगा और यहां पर आपको जहां वी प्रोजेक्ट को बनाना है उस डायरेक्ट्री में जाना वड़ेगा तो इस डायरेक्ट्री मिजट्री में अब यहां पर बनाऊंगा तो फोल्डर बना होगा MKDIR कमांद से सब्सक्राइब करता हूँ और प्रेस करता हूँ तो आपका अगर टेस्टी कोड़ी जा गया इंटर कर दिया अब इसके बाद अब यहां पर मैं एंपेम इंस्टॉल करने जा रहे हूं और इतना कमांड लिख्या पूंट करना है आपका एंपियम आपके सिस्टम पर सक्सेंश फुली इंस्टॉल हो जाएगा जब तक होता है तक के रिए में वीडियो पाउस रख देता हूँ जिस्से की टाइम बेस्ट नहीं वह से इस्ट इंस्टॉल हो चुका है और आप देख सकते एंगुलर चल आई 9.0.3 वर्जन इंस्टॉल हुआ है ना अब यहां पर हमारा एंगलर एंप्लिकेशन जनेरेट करेंगे और उसे जनेरेट करने के लिए हम कमांड इंटर करने वाले हैं कमांड का नाम है इंजी निव इंजी फ करता हूं और मैं इतना लिखकर इंटर करता हूं अब यहां पर आप से मांगेगा कि आप राउटिंग चाहते हो कि नहीं यह दो को मांग रहा है वुडियू लाइक टू एड अंगलो राउटिंग आम राइट हीयर यह मीन्स वाई देन इंटर यह कर दिया अब इसके बाद से मांग रहा है कि इस्टाइल सीट फॉर्मेट पुडियू लाइक तो यूज मतलब इस्टाइल सीट के कई सारे फॉर्मेट हैं आप कौन सा यूज करना चाहते हैं सी एसस यह दो डाउनेरो करोगे तो सिलेक्ट होगा वहीं तो मैं सी एसस चाहता हो तो सी एसस पर मैं दो तीन मेट लेता है तो जब तक एप वीडियो को पाउस रखता हूं क्योंकि बहुत जाता टाइम टेके न हो जाएगा जैसे इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद में वीडियो को रिजिम करता हूं जैसे यह पैकेज आपको रेडिय जाएगा आपको कुछ ऐसा मैसेज दे अब इस से में बहुत परफेट्ले वरका रहा है तो आइम गुए इस पोल्डर एकी इस फीडी स्पेस आदि वेप सेलूशन और अब इसको मैं विजुल इस्टुडियो कोड पूपन करने चल रहा हूं तो आम राइट हीर कोड़ स्पेस डॉट एंटर कर दूँगा अभी स्टुडियो कोड में ओपन होगा एक्शली है सकस्पूल इसलिए हुआ है आप यहां देख सकते हो यह आपका गिट रिपोजिट्री पे भी अगर आप लॉगिन रहोगे तो यहां इसी के साथ साथ इनिशलाइज कर देगा आपको बार-बार मास्टर रिपोजिट्री बना प्रेस करूंगा यहां मेरा टर्मिल ओपन हो जाएगा और यह देख सकते हैं आप मास्टर पॉजिट्री मूद उसके एक बार रन करा के देख लेते हैं इंजी सर्व इंटर कर दिया अब यह हमारा प्रोजेक्ट को पूरा चेक करेगा त्री स्टेप में उसके बाद 100% उपने कर रहा हूं और देखता हूं कि हमारा भी िुक और फेल क्या रहा है हमारे लिक यह मिलत मारक लगप में और फोली एक क्या करने के लिए क्लिए क्रिंब करने के माद करने के सबसे पहले जिए मंदेश्यक्त घरंगे यहां पूट फिरेधा बावन्लोट करके भी स्कुन्वें चला सकते हो वेच्प्र अनलाइन ही ज्यादा दर्बक करना रहता है तो मैं bootstrap का CDN ही यूज़ कर लेता हूं जो bootstrap port का CDN मुझे यहीं से मिल जाएगा और यह रहा यहां से हमारा कुछ CDN मिला है तो मैं इसको क्या करूँगा simply copy करूँगा bootstrap min.csf bootstrap min.csf तो मैं इस latest compiled को या तो original theme को आप किसी को भी CDN यूज़ कर सकते हैं मैं इस bootstrap के official site पर आके इसको मैं copy कर लेता हूं यहां से copy कर लिया और इसको चल रहे हैं अपने index.html के paste करने वाले हैं link tag और head tag के बीच में so मैं यहां पर index पर आता हूं अपनी index file हमारी src के अंदर होनी चाहिए src के अंदर यह रहा index.html कि हमारी यही file run होती है इसमें link tag and head tag के अंदर close करने वाले हैं तो हम यहां पर इसे break करेंगे और यहां पर paste कर देंगे paste करने कबार अब हम इसको save कर लेते हैं और इसकी js file भी कर लेते हैं copy यह देखें यह आप लिखा copy paste style sheet link into head tag before all other style sheet load on CSS अब एक काम करते हैं इसको भी इसी तरह copy कर लेते हैं इसमें क्या दिया है script tag near end of the body tag जहां body tag close हो रहा है वहां पर paste करना उनको तो body tag app route के ऊपर close हो रहा है तो यहां कुछ permit करते हैं यहां पर save पर लेते हैं सेफ करने के बाद अब अपने ब्राउजर को देखते हैं हमारा कैसा दिख रहा है प्रोजेक आदीवेब शलूशन अब देखें यहां बटन बहुत अन्रिस्पॉंस से हो गया उपर नीचे हो रहा है बहुत गंदा से दिख रहा है क्योंकि अब हमारा एक्चुल में बूट क्लिख करोता हूँ यहां पर फॉन्ट ekiस थौपी कर लिता हूं यहां से मैंने सको कॉपी एक से कारूंगा लिए वह हमारा कोट से हो गया font awesome यूज करने बाद देख लेते हैं हमारा कैसे प्रहा है आप पूरा वीडियो मत देखो किया का टाइम विस्ट होगा अगर आप द्योर विगनर हो तो आप पूरा देखो आप के लिए बहुत ज्यादा यूस फुले तो आइ ठिंक हमने सब कुछ आइक्टर लिया इसको फ्लोज करते हैं सारी चीजवों को क्लोज करने के बाद अब हम चलते हैं अबने प्रोजेक्ट के तरह अभी मैं इसको सब को हटाने वाला हूं और हटा के अपना खुद का नैप बार बनाओंगा खुद के सारी चीज़े बना है तो न फ्रेस कंटोल प्लिस एक कंट्रोल ते से ऑल सिलेक्ट होता है जिसके मोड़ कर दिया सेप्ट कर दिया और यहां पर सिंपली है एक tweak दिनाब्र किया च्फार व्यादर सब्टा यह टाइकल जो है मैं अध्य इसा टी च फार किसा दिख रहा है विए अभी हमारा आदी वेब शेलूशन दिख रहा है अब चल रहा हूं इसी पर पूरा वर्क और ने चलो देख कर के वेविए करेंगे रहा हो और यहां पे लांगे पर एक लोबल वैरिविए में यहां पर टाइप करूँगा इसको यहां से हम डाइट लिक फिक्स पर इंपोर्ट कर देंगे यहां पर फिक्स हो गया अब यह चीज इसले नहीं यहां रहा है क्योंकि हमने अनियत को भी पॉल नहीं किया तो अभी यहां पर हम और नित का एक मेथड़ बना देता है एंजी और लिए पर अब देखो अब दूर हो गया इसका कुछ काम अभी नहीं है लेकिन मैंने इंप्रिमेंट इसलिए कर लिए को इनित पर चाहिए तो मैं वह कर लूँगा तो फिलाल अब यहां पर डायर्क लिएक मेथड बनाता इवेंट वह着को इंट होगा एपका सब्सक्राइब कर देता हुट और यहां पर मैं अपना एक बैरिमशन करों वैहां से देखना यह के संण स्थी। इन सिल्ट फाइल इसकोल इवेंट ड़र हैगा इवेंट के साथ हम टार्केट भी करेंगे इंट का तो यहां पर देता हो टार्गेट टार्गेट की स्पिलिंग मिस नहीं होनी चाहिए फाइल पे मैं इंडेक्स आफ एरे पे जीरो रखता हूं अब इसी वेर के थ्रू हम पूरा कॉल करेंगे अपने सारे डेटा को इस पे रखेंगे रखेंगे यहां पर सिंप्लिका करेंगे इस डॉट रजल्ट इ ऍधार्गे अ counting करेंगे फिर इसी थर्ला सेम ऐसे करेंगे इस डॉट रजल्ट इसकंड कॉल अभी होई साइज हो होगी मैं इसे डिफाइन करता हूँ इसके इंदर पूट करता हूँ के बार यहां लगाता हूँ कोलन रहां फिर से अगेंड सिलेक्ट फाइल डॉट आई तो मैंने यहां पर साइस दिया एंटर करना अगर यहां पर सजेशन में एस कैपटल अग्लेना नहीं तो के संटीक और रहाएगा फिर से सॉल्ट में कर पाओगे सोचो कि मैं सही क्या हूं गलत क्यों हो रहा है पर उसमझ नहीं पाओगे चोटी सी गलती पकाड़ा नहीं पाओगे तो जैसा कर रहा हूं ऐसे फॉलो करते चलना यह जाद आपको प्रफिश्टल में नहीं दे रहा हूं हो गया आपको इतना टीस में कोड करना है अब इसके बाद प्रफिश्ट पर आपको कोई भी कोड नहीं करना अब डारेक्ली आना है अपने एस्टेमल फाइल में फाइल पर एक फॉर्म बनाना है और फॉर्म के अंदर सारी चीज़े करनी है कैसे चले दिखाते हैं इस्टेमल फाइल ओपन कर लेते हैं और यहां टाइटल है नहीं यहां पर मैं एक दे रहा हूं है जाल मतलब होरीजन्टल रो एंटर करता हूं और एक फॉर्म क्रेट करता हूं के साथ यहां पर देता हूं इनले घृतारर ने प्लासथ दे रहा हूं कुंज लेडर हों कि फार्म कांट्रॉल क्लाससले दे रहा हूं जिस धाख कि ठोड़ा श्लीकाटा रहें और यहां था मिशा पर करेंगे तका हσाथ को साथ करेंगे क्योंकि हम events साथ बेलुटार्ट कर रहे हैं उसके बाद सको ट्रैनेट कर देना है अगेरे अब यहाँ यहां टैक के साथ है ओस्पेम टैक केसा प्रीटिकर फिर लिए किमैरे इस प्रॉपरेंट के साथ के साथ क्ले मानेता देफ का रहा है है इसे जाने और इनर यह दिए के साथ होता है तो हम डेटा बैंडिंग साथ इसे यूज करें इनर HTML इसकोल अब यहां पर हम डायक्त लिए रजल्ट पास करा देंगे बस हो गया और कुछ भी नहीं करना उसके बाद आपको डायक्त अब झालने है और अब देख सकते हैं आप ना आयड़ पूट्ड क्यार रहा है सो इसको से पिर लेता हूं रिए ये सब्सक्राइब को देखते हैं कि भॉक करता है कि नहीं कि नहीं करते हैं हो कि यह दिए फटरुपरली दिख रहा है कुंछ करता हूं कोई फाइल चूज करता हूं सब्सक्राइब अपने कंपनी का लोग लेता हूं अधी इवेप शलूशिन का डबल टिक करता है देखो यहां पार रहा है अधीवेप सलूशन डॉटी इंच्छी फाइल क्या है बाइट में है 143145 बाइट में है और फाइल का क्या है image-png इनके सबर आपको डाउट हो रहा है तो चलो मैं किसी और टाइप का ले ले रहा हूं इसको क्लिक करता हूं यहां देखा आप साथ दिख रहा है आशी स्मिस्टर डॉट दियो सी एक्स पाइल चाहिज आ रहा है 38669 और यहां पर फाइल टैप दे रहा यहां पर फाइल लेते हैं हमारे बहुत सारी w.e.dp फाइल है इसको स्लेक करता हूं देखो यहां पर आ रहा है इसका मुस्का मुस्का पेड़े आज आज है आज है